Congress party महासचिव प्रियंका गांधी इन दिनों मोदी सरकार के साथ साथ योगी सरकार पर भी निशाना साधने का कोई मौका नहीं छोड़ रही हैं। जिस तरह से मौजूदा हालात को अगर देखा जाए तो सत्ता पक्ष लगातार विपक्षी पार्टियों को साधने की कोशिश कर रही है, लेकिन जिस तरह से विपक्ष में प्रियंका राहुल ने कांग्रेस की कमान संभाल रखी है, उसे देखते हुए bjp नेताओं के होश उड़ चुके हैं। लेकिन चौंकाने वाली बात तो यही कि प्रियंका गांधी ने कांग्रेस पार्टी नेताओं की सोच में भी बदलाव किया है। दरअसल जिस तरह से अभी तक देखने को मिल रहा था कि पार्टी नेता अलग थलग पड़े हुए थे, जिसे देखते हुए प्रियंका गांधी ने बड़े ही समझदारी से पार्टी नेताओं को एकजुट किया। इसके साथ ही मौजूदा हालात को लेकर सरकार को घेरने की सलाह भी दी। तभी तो कांग्रेस प्रवक्ता लगातार मोदी सरकार और योगी सरकार से सवाल पूछने में लगे हुए हैं। इसके साथ ही सरकार ने जिस तरह से अपना ध्यान चुनाव पर लगाए रखा है और उसके बाद central vista project पर अब सरकार का पूरा ध्यान है, इसे देखकर न सिर्फ देश की जनता हैरान है बल्कि कांग्रेस भी मोदी सरकार को घेरने में लगी हुई है। SPN9 news room की रिपोर्ट।